So Hello Future Doctors, कैसे हैं आप सब I think बहुत अच्छे होंगी, मैं हूँ आपके दोस्त डॉक्टर विशीक, दोस्तों नेश्ट एक्जाम को लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट है, जी हाँ, जो अपडेट है वो NMC की तरब से है, नेश्ट एक्जाम को जो है अभी होल्ड कर दिया गया ह और यह बोला गया है, जब तक अगला आदेश नहीं आएगा, तब तक नेश्ट एक्जाम नहीं होगा, पहले यह सुनने में आ रहा था कि 2024 में नेट पीजी एक्जाम ना होकर, नेश्ट एक्जाम कराया जाएगा, लेकिन अभी जो लेटेस अपडेट आइस बताया गया है कि जुलाई में आप सभी का नेट पीजी एक्जाम हो सकता है, यह है पहली बड़ी अप्रेट, दूसरी बड़ी अप्रेट यह है कि जो अभी तक इतिहास में कभी नहीं हुआ, वह भी इस बार आप सभी के साथ होने वाला है, आप सब को पता है कि आफ्टर MBBS जब आप पी प्राइबेट कॉलेज से करते थे उनको अलग, लेकिन इस मैटर पे प्राइबेट कॉलेज के बच्चों को हमेशा से प्राब्लम थी, हमेशा से आपत्ती थी और वो अपनी वाइस जो है राइस करते थे कि ऐसा नहीं हो, जो बच्चे PG कर रहे हैं, उनको गौर्वर्मन्ट समान अधिकार दे, तो फैनली ये अब हो गया है, आपको बता दें कि आप्टर बीबीज से बाब PG करते हैं, तो पच्चास हजार से लेकर सतर हजार पर मंथ आपको स्टाइपेंड मिलता है, और अभी तक ये अलग-अलग कॉलेज में गौर्मन्ट और प्राइबेट अलग मिलती है, गौर्मन्ट की तरफ थे, जब आप PG करते हैं, तो ये बहुत अच्छा कदम है, और इससे गौर्मन्ट प्राइबेट की तो अलग-अलग बच्चों की बीच में दीवार खड़ी थी पैसे की, वो अब खतम हो रहे हैं, बच्चे दोनों मेहनत करते हैं, तो दोनो को समान अधिकार मिलना चाहिए, तो ये बड़ी अप्रेट थी, आप सभी बच्चों के लिए इस वीडियो को देखने के लिए, आप सभी डॉक्टर्स का, सभी फीचर डॉक्टर्स का बहुत बहुत धनेवाद, थैंकी सो मच, जैहिन